तो यह तो हो गए हमारे प्लांट मूवमेंट की बात हो गई अब जनरली हम लोगों की दिमाग में एक सवाल आता है प्लांट में क्या होता है? मूवमेंट होता है लेकिन अनिमल्स के अंदर क्या होता है? लोकोमोशन होता है और मूवमेंट में होता है होता है लीउंग्स है ऑई शाई वियूंस से वियुक्षाएट तो क्या हो रहा है लोकोमोशन हो रहा है तो हर चीज के पीछी करांता अनदर कॉनसेप्ट लांट्स के अंदर आप लोगों नहीं सुना हो वगा कि और क्या करते है फोटो फोटो संथेसिस करते हैं, जो फोटो संथेसिस करने का मतलब क्या होता है, कि वो अपना खाना खुद बना सकते हैं, ठीक है, खाना खुद कैसे बनाते हैं, कि उनको फोटो संथेसिस के लिए उनको क्या चाहिए होता है, पानी चाहिए होता है, वाटर चाहिए, ठीक है, कारव वो सारी चीज अवैलेबल हो जाती है जो चीज उनको अपने सर्वाइवल के लिए चाहिए होती है सबसे मोस्ट एपॉर्टन खाना चाहिए फूट चाहिए एनरजी चाहिए एक जगे से ही उनको हर चीज क्या हुरी है मिल रही है इसी मज़ए से उनको lokomotion करने की कोई ज़रूत नह taşती है। इसलिए प्लांट के अंदर क्या होता है? सिफ मुंव़मंट होता है। बिल्ट नहीं होता है। जिसट अपोजिट अनिमल्स के अंदर क्या होता है? फोटो संथेस का प्रॉसस नहीं होता है। और जिसमें photosynthesis का process नहीं हो रहा है, वो अपने food के लिए किसी और पर depend है, यानि plants पर depend रहते है हम लोग, और जब हम depend रहते हैं, independent नहीं है, तो हमें उसके लिए क्या होता है, locomotion की जरूत होती है, हमें वहां तक जाना पड़ेगा, अपने खाने के लिए हमें motion करना होगा, locomotion कर हो गई, अब हम बात करते हैं हमारे unicellular की movement की, कि single cell है, unicellular है, उनके अंदर मोवमेंट होता है, जो higher animals है, उनके अंदर क्या होता है, पैर होते हैं, ठीक है, लेकिन unicellular single cell उसमें इतनी structure होती नहीं है, कि पैर निकल जाए, naked eye से दिखते नहीं, तो पैर कहां से दिखेंग तो उनके अंदर कैसी structure होती है, जिसकी वज़े से वो locomotion करते हैं, unicellular के अंदर भी क्या होता है, locomotion होता है, ठीक है, तो अब हम पढ़ेंगे, unicellular के अंदर किस तरह से locomotion होता है, locomotion के लिए unicellular के अंदर तीन तरह के और्गन्स होते हैं, तीन तरह के और्गन्स होते हैं, फर्स्ट होता है आपका pseudopodium, सेकंड होता है आपका स्थिलियम, थर्ड होता है आपका फ्लैजिलम, ठीक है? कौन से locomotory organs होते हैं, pseudopodium, syllium होता है और phleagulum होता है, ठीक है? अब बात आती है कि यह जो locomotory organs होते हैं, इनके brand ambassador call है, कौन से ऐसे representative है, जिनके अंदर, यह pseudopodium होता है, sylium होता है और phleagulum होता है ठीक है ताकि उनके बारे में हमें पता रहे कि ये तीनों के अंदर क्या होते हैं ये अलग-अलग तरह के लोकोमोटरी और गंस होते हैं तो हम सबसे पहले पढ़ते हैं सूडो पोडियम के बारे में अब इसको हिंदी में बोल सकते है छहनमु ठीक है। पोडियम का मतलब होता है लिटल फुट। पोडियम का मतलब होता है लिटल फुट। छोटा पैर फ्सुडु पोडियम क्या होता है एक आह्म-ligen लाइकguru एक स्कुर्प्चर होती है या projection होता है, एक उभार होता है, उंगली जैसा जिसे हम बोलते हैं हिंदी में, तो ये कैसा होता है, arm-like और finger-like, ये इस तरह का क्या होता है, projection होता है, ठीक है, अब pseudo-podium का जब नाम आता है, तब इसका brand ambassador कौन है, किसके अंदर ये pseudo-podium बनता है, तो सबसे important example है आपका amoeba, amoeba के अंदर जो locomotion होता है, वो किसके जरिये होता है, pseudo-podium की जरिये होता है, pseudo-podium का representative कौन है, amoeba होता है, जहां भी नाम आता है pseudo-podium का, तो याद रखना कि pseudo-podium का मतलब क्या है, जैसे amoeba के अंदर लोको मोशन होता है, उसी लोको मोशन की बात की जा रही है, जहां पर pseudo-podium की बात आ रही है, इसका example क्या हो है, amoeba, जब हम बात करते हैं pseudo-podium की, तो pseudo-podium का मतलब होता है, एक, single, जब हम बात करते हैं, तब हम क्या use करेंगे, कि एक यदि कोई projection बन रहा है, तो उसको हम क्या कहेंगे, pseudo-podium का जाता है, लेकिन एक से जादा बनते हैं, more than one, तो क्या बोलेंगे हम उसे pseudo-podium बोलते हैं, pseudo-podium नहीं बोलते, तो ये चीज़ दिहान रखना कि जहां पर pseudo-podium हो रहा है, यानि वहां पर एक बन रहा है, या जहां पर आपका word आ रहा है, pseudo-podium हो रहा है, तो वहां पर एक से जादा बन रहे हैं, एक से जादा projection निकल रहे ह क्या कलाते है pseudo-podia कलाते है ठीक है तो ये इसका एक तरह से plural है तो plural क्या कलाते है अपका pseudo-podia ठीक है यह चीज याद रखना कि जब ये word यूज हो रहा है तब क्या है more than one है एक से ज्यादा बन रहे है और जब pseudo-podium यूज होता है जहां uh program आ रहा है वहां पे क्या हो रहा है एक बन रहा है एक stratus Anji कर इंच चार रहा थीक है सेम है सिलियम सेप्ष हर widow जब रटा c'stag वर आता है सिलियम तब हम सिंगर की बात करें walls कर देंख कर तभsung करते हैं स्लियम अब सिल्यम लोकोमोटरी ओरगं किया ओते हैं यह होते हैं होस्पे चोटे हेर लाइक प्रोजेक्शन होते हैं की हेर्लाइक के तो से सिल्यम क्या होते हैं शोटे शोटे बालो जैसी structure होती है जो पूरी body को cover करे हुए होती है पूरी body के उपर फैली होती है cillium जो होता है वो कभी भी अकेले नहीं होते है इसलिए हम जब भी locomotion की बात करें जहां पर cillia के वज़े से हो रहा है तो याद रखना की वहां पर एक से ज़ादा है इसलिए ये जो motion होता है हमेशा group में रहते हैं इसलिए ये term use किया जाता है इसके लिए cillia term use किया जाता है कि जहां पर motion हो रहा है तो उसे क्या कहेंगे by ciliary motion होता है cillia मतलब group में होती है ये जो चीज होती है group of cillium चीक है इसे बोलते हैं सिलिया, ठीक है, सिलियम या सिलिया का जो लोको मोशन होता है, या लोको मोशन होता है, सिलिया, वो किस के अंदर होता है, उसका ब्राइड अमिसेडर कौन है, पैरा मीशियम, इसका एक्जामपल होता है, पैरा मीशियम, जब भी आपके दिमाग में आए, कि ज यह उसका brand emisator है, ciliary motion का representative कौन है, paramitium होता है, ठीक है, ठीक है, paramitium होता है, अब बात आती है हमारे फ्लेजिलम की, simple सी बात है, जैसे ciliarym है, यह single use हो रहा है, फ्लेजिलम में क्या है, यह singular है, फ्लेजिलम का मतलब एक, जब एक होगा, लोकोमेटर यॉगन, तो उसके लिए क्या यूज किया जाएगा, फ्लेजिलम यूज किया जाता है, लेकिन जब more than one होता है, एक से ज्याद होता है, उसके लिए हम यूज करते हैं, फ्लेजिलम, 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 कौन है इसका रिप्रेजेंटिटिटिव कौन है यूग लेना अब मैंने आपको यह तीनों बता हैं अब हम देखते हैं कि और मेशिछ और यूगलीना की स्ट्रक्ट 우리가 कर Ноon-ख रॉटिकन है एक को रायं है यह खाते हैं जिरेना है 농 síl Inde अपनी बोडि को धाल लेता है या बना लेता है जेनरली हमें एक तरह से बना देते हैं कि यह इस तरह, यह कभी round भी हो जाता है, क्यूं कि इसकी उपर कोई cell wall नहीं होती है, जब cell wall नहीं होती है, तो क्या होता है कोई foundation नहीं होती, जब boundation नहीं होती तो इनका shape जो होता है वो कैसा होता है irregular shape होता है ठीक है इसके अंदर amoeba के अंदर ये जो structure है ये इस तरह से जो projection निकलता है ये क्या कहलाता है आपका pseudo-podium कहलाता है ठीक है अमीबा जो होता है उसके अंदर एक से ज्यादा सुड़ो-podium बनते हैं इसलिए amoeba को क्या कहा जाता है multipodial कहा जाता है ठीक है अमीबा multipodial होता है अब बात आती है paramecium की paramecium की structure कैसे होती है ये structure होती है हमारे sleeper जैसी ठीक है एक एक sleeper जैसी structure होती है और इसकी पूरी body जो है वो cilia से cover रहती है पूरी body पे cilia इस तरह से लगी रहती है hair-like projection होता है जो पूरी body को cover करके रखते है ठीक है इनका जो shape होता है ये paramecium का जो shape होता है वो एक sleeper जैसा होता है इसलिए इसको हम क्या बोलते है sleeper animal cue ठीक है ये होता है हमारे paramecium में अब बात आती है हमारे यूगलीना की यूगलीना की structure होती इस तरह से कि यहाँ पर जो phlegelum निकल रही है इसकी जितनी body की length होती है उतनी बड़ी क्या होती है इसकी phlegelum होती है यूगलीना की खास बात यह है कि इसके अंदर जो phlegelum है वो दो बनती है बनती यहाँ पर दो है लेकिन एक बहुत छोटी होती है जो किसमें इसमें ही attach हो जाती है कहने का मतलब है यहाँ जाके fuse हो जाती है तो fuse होने से क्या होती है कि एक ही phlegelum जो है वो body से बाहर आती है ठीक है तो जब हम इसकी बात करते हैं तो यह क्या कहलाईगी आपकी phlegelum कहलाती है ठीक है यहाँ पर जो सिलिया है वो क्या कहलाएगी यहाँ पर यह जो एक होगा तब क्या कहलाएगा यह सिलियम कहलाएगा लेकिन सिलियम जो होती है वो कभी भी सिंगल नहीं होती है तो यह group में होती है इसलिए यह जो क्या कहलाता है command रूप से सिलिया कहलाता है जब भी हम अच्छक कर आप कर तोच में इपते हैं इसको हैं टाले कि यह आपको आपatamente तो फ्लेजिलम जो है वो हमेशा किस डारेक्शन में होती है जिस डारेक्शन में यह आई स्पॉर्ट होता है या स्टिग्मा होता है अब हम जनरली कभी कभी क्या होता है कि कुछ हम एक नॉर्मल टम में बोल देते हैं कि यह लोकोमोशन हो रहा है यानि लोकोमोशन किस में होत ईडिस्टिक होता है, लोकोमोशन नीलम और इस समुनल्र एक होता है. लेकिन लोकोमोशन इनमें भी हो रहा है. तो हमारा जो 1 डेवलोपेंट हुआ है. मैंने आपको 2 डेवलोपेंट बता था हुआ यूनि से साललुब्लोल से हुआ है. इसको हम क्या कर सकते हैं तो हम इन्हें पूरा complete animals नहीं बोल सकते हैं लेकिन क्या बोल सकते हैं हम इन्हें primitive animals बोल सकते हैं तो जब इनकी बात आरी है आपके तो आपको यह चीज याद रखना कि यह तरह से रिप्रेजंटेटिव है यूनी सालूल के अंदर जो लोकोमोटरी ओगन्स होते हैं उनके यह तीनों क्या है उनके ड्रैंड एमिसेडर है यह चीज ध्यान रखना यह तीनों रिप्रेजंटेटिव है आपको कोई बात समझ में कोई नहीं आई हो कोई प्रॉलम हुई हो किसी भी तरह से कोई पॉइंट है क्यों समझ में नहीं आया हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में मैसेज कीज़ेगा और आप मुझे मेल भी कर सकते हैं ठीक है तिल दैन ठीक क्या थैंक यू